नमस्कार, मैं हूँ गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। शिवराज कैबिनेट बैठक संपन्न, इन प्रस्ताव को मिली मंजूरी। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में आज बुधवार को सीएम शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में कैबिनेट बैठक संपन्न हुई, जिसमें कई बड़े फैसले लिए गए। वहीं तबादलों से बैन हटा लिया गया। अब 15 जून से 30 जून तक कर्मचारियों और अधिकारियों के तबादले हो सकेंगे। मध्य प्रदेश के 9000 छात्र छात्राओं को सरकार ई स्कूटी देगी। कैबिनेट बैठक में तय हुआ है कि ई स्कूटी प्रदेश के बारहवीं पास उन स्टूडेंट्स को दी जाएगी जिन्होंने अपने स्कूल में टॉप किया, यानी जो स्कूल के टॉपर हैं। फिर मध्य प्रदेश आएँगे अमित शाह, 22 जून को बालाघाट में करेंगे चुनावी शंखनाद। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने को अब कुछ ही महीने बचे हैं। चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक पार्टीज में उथल पुथल शुरू हो गई। वहीं केंद्रीय मंत्रियों के दौरे का सिलसिला जारी है। इसी बीच खबर आ रही है कि केंद्रीय मंत्री अमित शाह 22 जून को मध्य प्रदेश के दौरे पर आ रहे हैं। यहाँ बालाघाट में वो चुनावी शंखनाद करेंगे। अब कोई नहीं रहेगा प्यासा, हर घर पहुंचेगा जल। कैबिनेट में उनतीस नई समूह नल जल योजनाओं को मंजूरी। राजधानी भोपाल में हुई शिवराज कैबिनेट में आज कई प्रस्ताव पेश किए गए। इस दौरान कई महत्वपूर्ण प्रस्तावों पर मुहर लगी। कैबिनेट की बैठक में मंजूर हुए प्रस्तावों की जानकारी प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने दी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व में मध्य प्रदेश के हर घर में नल जल पहुँचाने का कार्य युद्ध स्तर पर जारी है। सत्ताईस जून को पीएम मोदी का मध्य प्रदेश दौरा, देंगे कई बड़ी सौगात। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव से पहले सियासी दौरों का दौर शुरू हो गया। बीते दिनों कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने जबलपुर में सभा की। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आगामी 27 जून को मध्य प्रदेश के दौरे पर आ रहे हैं। बता दें कि पीएम मोदी 25 जून को अमेरिका से लौटने के बाद राजधानी भोपाल आएँगे। पीएससी के उम्मीदवारों ने जारी किया भारत सरकार का पत्र। राज्य सेवा परीक्षा 2022 में दो प्रश्नों के उत्तर बदलने को लेकर मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के रवैये से उम्मीदवार असंतुष्ट और निराश हैं। पीएससी ने भारत छोड़ो आंदोलन के शुरू होने की तारीख 9 अगस्त 1942 को मानने से इनकार करते हुए प्रश्न को ही रद्द कर दिया। अब उम्मीदवारों ने पीएससी के तर्क को खारिज करते हुए केंद्र सरकार का एक पत्र जारी कर दिया है। भोपाल के हमीदिया अस्पताल का नाम बदलने की मांग, नगर निगम अध्यक्ष ने सीएम को भेजा पत्र। राजधानी में नाम बदलने का मुद्दा एक बार फिर से जोर पकड़ने लगा। नगर निगम अध्यक्ष किशन सूर्यवंशी ने शहर में हमीदिया नाम के संस्थाओं और सड़क का नाम बदलने की मांग की। इस संदर्भ में उन्होंने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को पत्र लिखा है। पांचवीं व आठवीं की पुनः परीक्षा 22 जून से संकुल स्तर पर बनेंगे केंद्र। प्रदेश भर के सरकारी व निजी स्कूल के पांचवीं व आठवीं की बोर्ड परीक्षा में फेल हुए विद्यार्थियों की पुनः परीक्षा 22 से 28 जून तक आयोजित की जाएगी। इसके लिए संकुल स्तर पर तीन हजार अट्ठावन परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। इसमें करीब चार लाख विद्यार्थी शामिल होंगे। किसी भी परीक्षा केंद्र पर 200 से अधिक विद्यार्थी शामिल नहीं होंगे।
एमपी में 16 जून तक तेज गर्मी, 17 से बारिश। अरब सागर में उठा तूफान बिपरजॉय और राजस्थान के गर्म रहने की वजह से मध्य प्रदेश में भी गर्मी का असर है। ये प्रभाव अगले तीन दिन यानी 14, 15, 16 जून तक रहेगा। 17 जून से प्रदेश में मौसम बदलेगा और गर्मी से थोड़ी राहत मिलने की संभावना है। हालांकि अगले तीन दिन तक प्रदेश के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश भी हो सकती है। सतपुड़ा भवन में आज भी जांच करेगी स्पेशल टीम। राजधानी भोपाल के सतपुड़ा भवन में आग लगने की वजह जानने के लिए आज बुधवार को भी स्पेशल टीम जांच करेगी। गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव राजेश राजौरा के नेतृत्व में टीम बिल्डिंग के स्ट्रक्चर की भी मजबूती देखेगी। करीब 20 घंटे तक सुलगती रही आग से बिल्डिंग का स्ट्रक्चर को काफी नुकसान पहुंचा है। हालत यह है कि अंदर के पिलर्स के सरिये तक दिखाई देने लगे। मध्य प्रदेश में तीन करोड़ नब्बे लाख हितग्राहियों के बने आभा कार्ड। मध्य प्रदेश में अब तक तीन करोड़ नब्बे लाख लोगों के Ayushman Bharat health account card बनाए गए हैं। इससे सबसे बड़ा लाभ यह है कि उनका स्वास्थ्य संबंधी पूरा डेटा एक जगह मिल जाएगा। मध्य प्रदेश देश में सर्वाधिक आभा कार्ड बनाने वाला राज्य बन गया। पिछले वर्ष तक राज्य चौथे क्रम पर था। आयुष्मान भारत योजना के अधिकारियों ने बताया कि प्रदेश में आयुष्मान के चार करोड़ दस लाख हितग्राही हैं। इनमें साढ़े तीन करोड़ के आभा कार्ड बन चुके हैं।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।